Hey guys, welcome back to YouTube channel Bestan guide. आज का ये स्पेशली वीडियो उन लोगों के लिए है जो टीनेजर्स हैं, जिनका एज 18 साल से कम है, क्योंकि 18 साल के कम एज में online अकाउंट ओपन करना लगभग नामुमकिन है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अंडर 18 हैं, आपका एज 18 साल से कम है, तो आप किस प्रकार से घर बैठे अपने मोबाइल से अपना अकाउंट खोल सकते हैं। और इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका इंस्टेंट आपका अकाउंट नंबर मिलेगा, आपका आईएफएससी कोड मिलेगा, साथ में यहाँ पे दोस्तों आपको वर्चुअल और फिजिकल दोनों debit card भी मिलेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको वीजा का इंटरनेशनल कार्ड मिलता है, जिससे आप कहीं पे भी शॉपिंग ट्रांजैक्शंस वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो बैंकिंग का नीड है, स्पेशली जो माइनर का, वो खत्म होने वाला है। दोस्तों fypmoney एक एप्लीकेशन है जहां से आप माइनर के लिए अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ये जो है यस बैंक के साथ पार्टनरशिप करके यहाँ पे अपना जो अकाउंट है वो लॉन्च किया है। सिंपली आपको fypmoney में अपना अकाउंट क्रिएट करना है। जब आप अकाउंट क्रिएट करते हैं, fypmoney यहाँ पे आपको account number, IFSC code, debit card, virtual, physical, लगभग वो सारे फैसिलिटीज आपको देती है जो कि एक सेविंग अकाउंट के अंदर रहती है। यहाँ पे आपको वॉलेट भी मिलता है। और जहां तक upi की बात है तो fypmoney अब आपको upi की भी फैसिलिटी देने वाली है। तो लगभग यहाँ पे सारा फैसिलिटीज आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे यहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट करना है, किस प्रकार से आप अपना अकाउंट बनाएंगे, कैसे यहाँ से ट्रांजेक्शन्स करेंगे और कैसे दोस्तों यहाँ पे आप कंप्लीट जो है अपना अकाउंट मैनेज करेंगे। तो दोस्तों ये बहुत ही कमाल का आज का ये वीडियो होने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और हम देख लेते हैं कि अगर आप माइनर के लिए अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आप घर बैठे माइनर के लिए अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज का ये कमाल का वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट ऐप फॉर टीन्स। यहाँ पे दोस्तों पर्सनलाइज्ड आपको आपका bank account मिल जाता है, जहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड सब कुछ दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड सब कुछ आपको बताया गया है। साथ में यहाँ पे आपको कार्ड भी मिल रहा है जो कि फिजिकल, वर्चुअल सब कुछ आपको मिल जाएगा। और ये बहुत ही ट्रस्टेड एप्लीकेशन स्पेशली टीन्स के लिए बन चुका है, जिनका एज 18 साल से कम है उनके लिए बन चुका है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप एप्लीकेशन को है इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल होने लगेगा। आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। जैसे ही एप्लीकेशन इंस्टॉल दोस्तों हो जाती है, मैं आपको आगे की जो प्रोसेस है वो बता देता हूँ। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन जो है हमारे फ़ोन के अंदर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। सिंपली हम यहाँ से इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने एफ वाई पी का जो इंटरफेस है वो दिखाया जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ यहाँ पे बताया जा रहा है कि इसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेगा। तो आपको नीचे एक नेक्स्ट का बटन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक जब दोस्तों आप करते हैं तब आपका यहाँ पे गेट स्टार्टेड का एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले दो ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे दिखाए जाते हैं। तो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है वो है क्रिएट अकाउंट का और दूसरा जो ऑप्शन है वो है लॉगिन का। तो सबसे पहले आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको अपने टेन डिजिट का मोबाइल नंबर फिल करना होगा, जो यहाँ पे आप अपना अकाउंट के साथ लिंक कराना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आप इस बॉक्स में फिल करेंगे। फिल करने के बाद आप गेट ओटीपी वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे। गेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद fyp money आपके मोबाइल नंबर पे एक फोर डिजिट की ओटीपी सेंड करती है। यहाँ पे आप अपना जो ओटीपी है इस बॉक्स में फिल करेंगे। अगेन आप वेरीफाई वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर होगा सक्सेसफुली वेरीफाइड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं your phone verification is successfully done. आप नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है, जहाँ पे आपको अपना सबसे पहले फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और यहाँ से अपने अकाउंट के साथ आपको जो भी ईमेल आईडी लिंक करनी है वो ईमेल आईडी आप फिल करेंगे और उसके बाद आप नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको अपने अकाउंट की केवाईसी कंप्लीट करनी होगी, जहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये जो कंप्लीट आपका अकाउंट क्रिएट होगा ये यस बैंक के साथ होगा। यस बैंक का यहाँ पे fyp money के साथ पार्टनरशिप है और यहाँ से आप जो है अपना केवाईसी कंप्लीट करेंगे। केवाईसी के लिए आप नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे कुछ डिटेल्स मांगे जा रहे हैं, जैसे कि आपका आधार नंबर, आपका फुल नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, अपना कंप्लीट एड्रेस और उसके बाद दोस्तों आप नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे। जब यहाँ पे आप अपनी आधार कार्ड की सारी डिटेल्स और अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ कंफर्म करते हैं, यस बैंक आपके मोबाइल नंबर पे दोबारा से एक सिक्स डिजिट की ओटीपी भेजती है, तो यहाँ पे आप अपना ओटीपी वेरीफाई करेंगे और उसके बाद ओटीपी डालने के बाद आप नीचे वेरीफाई वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे जब आप अपनी पर्सनल डिटेल्स कंप्लीट फिल कर देते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा जो अकाउंट है वो आधार के साथ कम्प्लीटली यहाँ पे वेरीफाइड हो चुका है। हमारे स्क्रीन पे कंग्रेचुलेसन का मैसेज आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं your account is successfully created, enjoy all the benefits. तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको रेफरल कोड का ऑप्शन आता है, तो हमारे वीडियो के स्क्रीन पे आपको एक रेफरल कोड शो हो रहा होगा, वो रेफरल कोड यहाँ पे आपको इंटर करना है या आपको डिस्क्रिप्शन में भी मैं रेफरल कोड प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप रेफरल कोड ले सकते हैं। रेफरल कोड यहाँ पे आप इंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे जब आप अपनी डिटेल्स वेरीफाई कर लेते हैं, अब आपको यहाँ पे पर्सनलाइज योर कैशबैक ऑफर्स का एक ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे अब आपको दिखाया जाता है fypmoney के द्वारा कुछ कैशबैक ऑफर्स दिए जाते हैं। तो आप किस कैटेगरी में इंटरेस्टेड हैं, कौन से कैटेगरी का आपको ऑफर्स चाहिए, तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे अगर रिचार्ज वगैरह के ऑफर्स मिले, साथ में अगर ओटीटी सब्सक्रिप्शन online grocery, food, ये सब का हमें मिले तो यहाँ पे हम ले सकते हैं। तो बेसिकली आप मैक्सिमम तीन यहाँ पे कैटेगरी चूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप इसे सेव करेंगे। सेव करने के बाद आप दूसरे स्टेप में पहुंच जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बताया जाता है कि आपको यहाँ पे क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिज्नी प्लस हॉटस्टार, साथ में पंद्रह परसेंट यहाँ पे ग्रोफर्स में शॉपिंग के लिए ऑफ मिलेगा, टेन परसेंट नेटफ्लिक्स पे, पाँच परसेंट मोबाइल रिचार्जेस पे। यहाँ पे ये सब बताया जा रहा है कि यहाँ पे आपको ये जो कैशबैक है वो fyp money में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन आता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप दूसरे स्टेप में पहुंच जाएंगे जहां पे आपको कुछ गिफ्ट्स fyp money के द्वारा दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों एफ वाई पी का जो कार्ड है उसका जो सब्सक्रिप्शन फ़ी है, उसका जो कार्ड का फ़ी है वो थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। लेकिन अभी के टाइम में आपको ये कार्ड जस्ट नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप ये जो कार्ड है वो आप यहाँ से ले सकते हैं। सिंपली हम यहाँ से इसे स्किप करेंगे, कंटिन्यू टू होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपसे कुछ परमिशंस मांगी जाती है, जैसे कि लोकेशंस की, आपकी कॉन्टैक्ट्स की, आप ये सारा इन्फॉर्मेशन अलाउ करेंगे। तो अभी दोस्तों आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा अकाउंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अभी आपको करना क्या होगा, अभी आप ऊपर आपका नाम देखेंगे, नीचे में यहाँ पे आपका वीज़ा प्लेटिनियम का जो कार्ड है वो दिखाई देगा। आपके अकाउंट में अभी कितने पैसे हैं वो ऊपर आपको शो होंगे। कार्ड देखने के लिए आप व्यू कार्ड पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको सबसे पहले कार्ड को एक्टिवेट करना होगा। एक्टिवेट कार्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो कार्ड है वो यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। कार्ड को एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पे अब आपके अकाउंट डिटेल्स आपको कहाँ पे दिखेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। क्विक एक्शंस में आपके स्क्रीन पे तीन ऐसे ऑप्शन दिखाए जा रहे हैं, पहला ऐड, दूसरा पे और तीसरा एक स्कैन क्यूआर, जो कि यहाँ पे upi का सिस्टम है वो इस ऐप में आने वाला है। अभी यहाँ पे upi आया नहीं है, लेकिन आप इस पे क्लिक करें तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि हम आपके लिए upi बहुत ही जल्दी यहाँ पे ला रहे हैं। तो upi का भी जो फैसिलिटी है आपको इस ऐप में मिलेगा। अभी आपको अकाउंट डिटेल्स देखने के लिए सिंपली ऐड वाले ऑप्शंस पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पाएंगे कि आप अपने अकाउंट में यहाँ पे debit card upi के माध्यम से पैसे ऐड कर सकते हैं। और नीचे में दोस्तों यहाँ पे आपका bank account नंबर, आपका आईएफएससी कोड, ये यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन जो है वो दिखाई दे देगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप अपना अकाउंट डिटेल्स यहाँ से चेक कर सकते हैं। नीचे की तरफ आप आते हैं तो यहाँ से आप जो अपना फिजिकल कार्ड है वो भी ऑर्डर कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पे आपको ऑर्डर नाउ पे क्लिक करना है, ऑर्डर कार्ड पे आप क्लिक करेंगे। दोबारा से यहाँ पे आपको ऑर्डर नाउ का एक ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। कार्ड का बेनिफिट्स आपसे बताया जा रहा है, टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, साथ में दोस्तों एयरपोर्ट का लॉन्ज एक्सेस भी यहाँ पे आपको दे रहा है। यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ तक का यहाँ पे आप एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस ले सकते हैं। आप ये कार्ड का बेनिफिट देखेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कार्ड पे आपका क्या नेम प्रिंट कराना चाहते हैं वो यहाँ पे आप इंटर कर सकते हैं। उसके बाद आप परफेक्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। आपको आपका कार्ड कहाँ चाहिए, pin code, state, city, house number, road name, landmark, अपना कंप्लीट एड्रेस फिल करेंगे। अपने अकाउंट में नाइन्टी नाइन रुपीज़ ऐड करेंगे और जैसे ही आप पे पे क्लिक करते हैं आपका जो फिजिकल कार्ड है वो ऑर्डर हो जाएगा। आपके घर पे आपका जो कार्ड है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि आपका अकाउंट नंबर, आपका कार्ड और यहाँ पे दोस्तों सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिल गया है। fyp money को मैनेज करने के लिए आप इसी एप्लीकेशन से मैनेज कर सकते हैं। नीचे की तरफ यहाँ पे आपको टीनेजर्स के लिए mobile recharge, postpaid, DTH, broadband, ये सारा बिल पेमेंट्स का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिखाया गया है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको कैशबैक भी दिया जा रहा है इस एप्लीकेशंस में, तो वो भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। आप इस एप्लीकेशंस को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हैं और यहाँ पे आपकी जो अकाउंट की नीड है वो कंप्लीट ये एप्लीकेशन सक्सेसफुली फुलफिल कर देती है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, रिवार्ड्स का भी मिलता है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आप कुछ गेम्स वगैरह भी खेल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे यही जो एप्लीकेशंस है, आप इस एप्लीकेशन से माइनर के लिए अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और सक्सेसफुली आप अपने अकाउंट को ऑपरेट कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि हमारा ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.